भी प्यारे से विद्यार्थियों को good evening. HN unique the vision chemistry वाले चैनल पर सभी प्यारे से विद्यार्थियों को प्यारा प्यारा सा गुड इवनिंग बेटा। आप लोगों की कंटिन्यूस क्लासेज चल रही होंगी बेटा, मैं उम्मीद कर रहा हूँ, ठीक है ना। कहने मतलब कंटिन्यूस आप लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कहने का मतलब बेटा। और एक चीज़ ध्यान दीजिए बेटा, अब तक जितने भी हमारे प्यारे से स्टूडेंट्स या जो भी वीडियो देख रहे हैं बेटा, जितने भी हमारे मित्रगण या जो भी हमारे स्टूडेंट्स हैं प्यारे से, वो अब तक जो उस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया बेटा, चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। पर डे के वीडियोज को बेटा कंटिन्यूस आप लोग लेक्चर को बेटा अटेंड कीजिए, क्योंकि HN unique the vision chemistry वाला कंटिन्यूस आपको क्लास दे रहा है बेटा। तो आप लोग भी बेटा दृढ़ संकल्प करके बेटा आप लोग क्लासेज स्टार्ट कर दीजिए बेटा। मीन्स कंटिन्यूस बेटा क्लासेस लीजिए, एक एक पॉइंट को बेटा समझिए, एक एक पॉइंट को समझिए, क्योंकि मैंने पहले भी बताया था बेटा, मैं फिर बता रहा हूँ, HN unique the vision chemistry वाले का कॉन्सेप्ट है, रटना नहीं है, समझना है। एक एक पॉइंट को बारीकियों से समझना है बेटा, एक एक पॉइंट को पेपर कलम लेके बैठिए बेटा। किसी प्रकार का कोई भी क्वेश्चन यदि आपको डिस्टर्ब करे बेटा, तो बेशक बेहिचक बेधड़क होकर क्वेश्चन बेटा पुटअप कीजिए। बट केमिस्ट्री से रिलेटेड आपके अंदर जो वीकनेस है उस वीकनेस को दूर करने का संकल्प मैंने लिया है, और आप भी दृढ़ संकल्प कर लीजिए कि मुझे दूर करना है, है ना बेटा। आप लोग ऑफलाइन में जो भी हमारी क्लासेज में बच्चे बैठे हुए हैं, सभी बच्चों से भी मैं निवेदन कर रहा हूं बेटा, किसी भी प्रकार का कोई भी क्वेश्चन आपको बेटा डिस्टर्ब करे, बेशक बेहिचक बेधड़-, बेधड़क होकर आप लोग बेटा पूछिए, है ना। ऑनलाइन में जितने लोग हैं बेटा वो कॉल या कॉल या कमेंट्स के थ्रू बेटा क्वेश्चन बेटा पुटअप कर सकते हैं। देखिए बेटा, HN unique the vision chemistry वाला एमसीक्यू एंड रिएक्शंस चैनल पर आपको कंटिन्यूअस बेटा इंपॉर्टेंट रिएक्शन दिया जा रहा है। लेक्चर ये थ्री है, लेक्चर थ्री है। इस चैनल पर जितने भी हमारे सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स हैं, जितने भी सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स हैं, मीन्स से CBSE board, ICSE board या यूपी बोर्ड, हिंदी इंग्लिश मीडियम के जितने भी हमारे स्टूडेंट्स हैं, सभी विद्यार्थियों से मैं विनम्र निवेदन कर रहा हूं, उनसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं, कंटिन्यूअस आप लोग पढ़ाई कीजिए यदि आप चाहते हैं कि अच्छे, अच्छा मार्क्स आए हमारा केमिस्ट्री में, है ना। और एक चीज़ ध्यान दीजिए, ये चैनल उन सभी विद्यार्थियों के लिए है जिनको केमिस्ट्री बिल्कुल से नहीं आती है। मैं वादा करता हूं अगर कंटिन्यूअस पंद्रह दिन क्लासेज हमारे ले रहे हैं तो उनमें अच्छा रिस्पांस आएगा। चलिए बेटा हम लोग अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। हम लोग आज पढ़ेंगे बेटा टीएनटी, टीएनटी पढ़ेंगे और पढ़ेंगे डीडीटी। इंपॉर्टेंट है बेटा, वीडियो से कंटिन्यूअस मीन्स जुड़े रहिएगा बेटा लास्ट तक, जिसमें आपको डिफरेंशियल कुछ चीज़ें बेटा नजर आएगी। ध्यान दीजिए बेटा, क्या पढ़ेंगे बेटा हम लोग आज की डेट में, हम लोग पढ़ने जा रहे हैं बेटा टीएनटी। क्या पढ़ेंगे बेटा? टीएनटी। दूसरा क्या पढ़ेंगे बेटा? डीडीटी। दोनों चीज बेटा अपनी जगह इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। क्लियर बेटा? स्टेप बाय स्टेप हर एक लेक्चर में आपको बताया जाएगा बेटा टीएनटी क्या है और डीडीटी क्या है, या इससे रिलेटेड टीएनबी क्या है, टीएन है ना, टीएनजी क्या है, टीएनबी क्या है, टीएनपी क्या है, ये सारी बातें बेटा आपको इस चैनल पर बताई जाएगी। लेकिन हर एक लेक्चर्स में समय समय पर ये सारी चीज़ें बताई जाएगी, ध्यान दीजिएगा।
यहाँ पर टीएनटी का फुल फॉर्म क्या बेटा पहले जान लेते हैं। ट्राई नाइट्रो, माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके बेटा ध्यान दीजिएगा, पेपर कलम लेके बैठिए बेटा। जितने भी हमारे प्यारे स्टूडेंट्स हैं ऑनलाइन में जो भी वीडियो देख रहे हैं बेटा, वीडियो जितने भी चैनल्स मीन्स जितने भी हमारे स्टूडेंट्स देख रहे हैं बेटा, पेपर कलम लेके बैठिए, एक एक पॉइंट को नोट कीजिए, लेफ्ट साइड में नोट, राइट साइड में बेटा आप रफ मीन्स क्वेश्चन लिखिए, क्योंकि जितना आप पढ़ते हैं बेटा समझ में यदि आ गया तो मैं वादा करता हूँ क्वेश्चन निकल के आपके अंदर से आएगा। ओके, तभी मैं समझूंगा बेटा आप लोग पढ़ाई अच्छी कर रहे हैं बेटा। Tri nitro toluene, tri nitro toluene, सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, एक एक चीज़ को बताऊंगा। मैं वहां तक बताने की कोशिश करता हूं कि आप क्वेश्चन का क्वेश्चन पूछने का मौका ही नहीं मिल पाता है। मैं इतना, इतनी बारीकियों से इतनी डीपली में जाके आपको बताने की मैं कोशिश करता हूँ। क्लियर? फिर भी बेटा कहीं पर अगर कोई क्वेश्चन रह जाए तो आप लोग बेटा बेशक बेहिचक बेधड़क होकर पूछ सकते हैं, क्योंकि आप पूछेंगे बेटा तो ये हम दोनों के लिए प्लस पॉइंट है, है ना बेटा। चलिए बेटा ध्यान देते हैं। ट्राई नाइट्रोटालुइन, ये बेटा क्या हो जाएगा, di chloro di phenyl tri chloro ethane. क्या हो जाएगा बेटा, डाई क्लोरो डाईफेनिल। माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके बेटा पढ़िए, मेरे जितने भी प्यारे से स्टूडेंट्स हैं एक एक पॉइंट को पढ़िए बेटा, है ना बेटा। क्या हो गया, di chloro diphenyl tri chloro, क्या हो जाएगा, ट्राई एथेन। क्लियर बेटा, di chloro diphenyl tri ethane, di chloro diphenyl tri ethane. Clear? हर एक पॉइंट को पढ़ना बेटा। क्लियर बेटा। तो आज के लेक्चर में हम लोग क्या पढ़ेंगे बेटा, लेक्चर कौन सा बेटा, ये ये लेक्चर आपका थ्री है बेटा। लेक्चर कौन सा बेटा, लेक्चर थ्री है। माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके बेटा, लेक्चर कौन सा बेटा, ये लेक्चर थ्री है। लेक्चर थ्री में क्या पढ़ रहे हैं बेटा आज के डेट में, टीएनटी। क्या पढ़ेंगे, DDT, TNT and DDT. TNT का फुल फॉर्म बेटा tri nitro toluene, tri nitro toluene, tri nitro toluene, tri nitro toluene. DDT का बेटा डाई क्लोरो डाई फेनिल ट्राई एथेन। कैसे बेटा ध्यान दीजिए, डाई मतलब क्या बेटा, डाई मतलब टू बेटा, क्लोरो मतलब सीएल बेटा, डाई मतलब टू बेटा, फेनिल मतलब बेटा क्या हो जाएगा सी सिक्स एच फाइव बेटा। क्लियर बेटा, है ना बेटा। और ट्राई मतलब बेटा थ्री बेटा, एथेन मतलब बेटा मीन्स कार्बन वर्ड रूट कितने बेटा, थ्री है बेटा। क्लियर, बात समझ गए बेटा, ये सारी चीजें बेटा। चलिए बेटा हम लोग स्टार्ट करते हैं, टाइम को लॉस ना करते हुए, फर्जी बातें ना करते हुए, मीन्स ये हेल्पिंग वर्क की बातें हो गई। अब चलते बेटा सिलेबस की तरफ। ट्राई नाइट्रो टालविन, चलिए बेटा इसकी स्टार्ट करते हैं। सेंटर में हेडिंग आप लोग डाल लीजिए बेटा, जितने भी हमारे प्यारे से स्टूडेंट्स हैं जो जो अब तक पेपर कलम लेके नहीं बैठे बेटा, तुरंत बैठ जाइए, माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके बेटा पढ़ाई कीजिए, एक एक पॉइंट को विधिवत पढ़िए बेटा। किसी प्रकार का क्वेश्चन यदि आपके माइंड में आ रहा बेटा, बेशक बेचक बेधड़क होके पूछिए बेटा। सेंटर में हेडिंग डालिए मेरे प्यारे से विद्यार्थी, सेंटर में हेडिंग डालिए टीएनटी। टीएनटी क्या है बेटा, बताया गया अभी, ट्राई नाइट्रो ट्राई नाइट्रो टालविन है ना बेटा, ट्राई नाइट्रो टालविन, ट्राई नाइट्रो टालविन। ध्यान दीजिएगा, इसका पसंदीदा जो नाम है आईयूपीएसी में, इसको two hyphen methyl, two hyphen methyl hyphen one comma three comma five five tri nitro benzene भी कहा जाता है बेटा। फॉर्मूला क्या हो जाएगा इसका, बोलिए, सी सिक्स एच टू, हाँ बेटा सही बता रहे हो, क्या बेटा बताया, C six H two N O two का whole thrice C H three, बहुत सही बताया। क्या बताया गया बेटा, C six H two, C six H two, फिर क्या बताया गया बेटा, एन ओ टू का whole thrice C H three. ये बेटा इसका क्या हो गया, मॉलिक्यूलर फार्मूला बोल सकते हैं बेटा। माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके पढ़िए मेरे लाल, जितने भी हमारे प्यारे से स्टूडेंट्स हैं, पेपर कलम उठा लीजिए। HN unique the vision chemistry WALA आ गया बेटा, मॉलिक्यूलर फार्मूला बेटा, क्लियर, ध्यान दीजिएगा। मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या हो जाएगा, C six H two N O two का whole thrice C H three. कहने का मतलब बेटा इसके स्ट्रक्चर को समझेंगे, सी सिक्स एच टू बेटा कार्बन कितनी बार बेटा सिक्स, हाइड्रोजन कितनी बार बेटा टू, एन ओ टू कितनी बार बेटा थ्री, सी एच थ्री कितनी बार बेटा वन। क्लियर। चलिए बेटा इसका माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके पढ़िए, जितने भी हमारे प्यारे से स्टूडेंट हैं। सी एच थ्री आपका जुड़ गया बेटा, क्लियर। एन ओ टू कितनी बार बेटा, देखिए बेटा एन ओ टू कितनी बार यहाँ दिया गया, तीन बार। तो कहने मतलब आप इसको एन ओ टू, एन ओ टू, इसको एन ओ टू ना लिख के लिखते हुए बेटा ओ टू एन फॉर्म में लिखेंगे, है ना, ओ टू एन। ये देखिए आपका क्लियर, बात समझ में आ गई बेटा, सारी चीज़ क्लियर बेटा, किसी को कोई दिक्कत नहीं। हाइड्रोजन टू बेटा, एक हाइड्रोजन ये शेष बचा हुआ है और एक हाइड्रोजन ये। अच्छे से पढ़ेंगे बेटा, एक एक पॉइंट को पढ़ेंगे बेटा मेरे लाल, क्लियर। ये स्ट्रक्चर बन के तैयार हो गया। अभी इसका नेमिंग क्या बताया गया था बेटा, बोलिए मेरे लाल, टू कामा फोर, सही बताया बेटा, क्या two comma four tri nitro, tri nitro क्या बताया बेटा, ट्राई नाइट्रो टालविन, मतलब two comma four comma six, यहीं से याद कर लो बेटा, वन टू थ्री फोर फाइव है ना, एंड सिक्स, क्लियर। चलिए बेटा लिखते हैं इसकी position, two comma four comma six है ना बेटा, two comma sorry two comma फिर बेटा फोर पे जुड़ा हुआ है, फोर कामा सिक्स पे बेटा सिक्स बेटा, कितनी बार बेटा, तीन बार, वन टू थ्री, तो लिखेंगे बेटा ट्राई, क्या है बेटा, तीन बार N O two, N O two को क्या बोलते हैं बेटा, नाइट्रो, है ना। माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके क्या लिखा बेटा, सही लिखा बेटा आपने, सही बताया बेटा, हाँ सही बोल रहे बेटा आप। टालविन, इतना पोर्शन देखिए बेटा, कलर चेंज करके बता रहा हूँ, ये इतना पोर्शन बेटा, ये ये क्या है बेटा, ये क्या है बेटा, ये टालविन है, डेरिवेटिव ऑफ, ओके। माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके पढ़ी बेटा, टालविन। इसी का अदर नेम भी आप लोग बेटा लिख लीजिएगा, लिख लीजिए बेटा आप लोग जितने भी हमारे प्यारे स्टूडेंट्स हैं। हाँ बेटा लिखिए, ट्राई नाइट्रो, हाँ मेथिल बेंजीन भी बोल सकते हैं, मेथिल बेंजीन भी, मतलब पोजीशन वही हो जाएगी, ट्राई क्या हो जाएगा बेटा बोलिए, ट्राई नाइट्रो, हाँ ट्राई नाइट्रो मेथिल बेंजीन, मतलब हो जाएगा two comma four high comma six hyphen tri tri nitro methyl benzene, है ना मेरे लाल। माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके पढ़िए बेटा, इनमें से कोई भी आप लिख सकते हैं। क्लियर बेटा, टीएनटी भी बोल सकते हैं, ट्राई नाइट्रोबेंजीन हो गया, two comma four comma six बेटा। नेम इसका कैसे पड़ा बेटा, बोलिए बेटा, इसका नेम कैसे दिया गया? क्योंकि देखिए बेटा, पहला एन ओ टू बेटा टू कार्बन पे, फिर बेटा सेकेंड बेटा N O two four carbon पे, है ना बेटा, फिर थर्ड बेटा एन ओ टू बेटा सिक्स पे जुड़ा हुआ है। ये जो बेटा two comma four comma six लिखा हुआ है, two comma four comma six लिखा हुआ है बेटा, ये एन ओ टू की पोजीशन है बेटा। किसकी पोजीशन है मेरे लाल? एन ओ टू की पोजीशन है। एन ओ टू कितनी बार है बेटा बोलिए, एन ओ टू कितनी बार है बेटा? तीन बार है, इसलिए ट्राई बोलेंगे, nitro toluene derivative of toluene बेटा, है ना। ये स्ट्रक्चर यहाँ पर सबसे पहले सी एच थ्री हो गया, एन ओ टू को बेटा टालविन में कितनी जगह बेटा जोड़ा गया, तीन जगह पे, तीनों की पोजीशन क्या है बेटा, अल्टरनेट फॉर्म में। लिखते रहिए बेटा आप लोग कंटिन्यूअस। क्लियर बेटा, लिख रहे हैं बेटा आप लोग कंटिन्यूअस? किसी कोई दिक्कत बेटा, किसी की कोई दिक्कत बेटा बोलिए, मन लगा के पढ़ रहे हैं बेटा आप लोग, कंटिन्यूअस पढ़ रहे हैं बेटा, सीरियस होके माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके पढ़िएगा बेटा, एक एक पॉइंट को पढ़िएगा। किसी प्रकार का कोई भी क्वेश्चन यदि आपको डिस्टर्ब करे बेटा, बेशक बेहिचक बेधड़क आप बोलेंगे बेटा। क्लियर, नोट कर लिया बेटा सभी लोगों ने? किसी को कोई दिक्कत समझ में आ रहा है बेटा ना? क्लियर? चलिए बेटा एक चीज ध्यान दीजिएगा, कंटिन्यूअस यहाँ पर इस चीज़ को पॉइंट में नोट कर लीजिएगा कि स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ को पढ़ेंगे बेटा आप लोग। क्लियर, हर एक चीज़ को बेटा। अगर इसके केमिकल फार्मूला की बात कर लेते हैं बेटा, तो ये C seven H five N N three O six हो जाता है। क्या हो जाता है बेटा, इसका हो जाएगा बेटा केमिकल फार्मूला क्या हो जाएगा, C seven H five N three O seven. इसका केमिकल फार्मूला कैसे हो जाएगा, सिक्स कार्बन ये हो गया, वन कार्बन ये हो गया, सेवन हो गया। क्लियर बेटा, बात समझ में आ गई बेटा? माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके पढ़िएगा, एक एक पॉइंट को पढ़िए, अच्छे से पढ़िए बेटा। एप्रन्स मीन्स ये दिखता कैसा है बेटा, ये कैसा दिखता है बेटा, ये ये आपका हल्का पीला होता है बेटा, सॉलिड। क्लियर, हल्का पीला सॉलिड होता है। क्या बेटा, ये टीएनटी है आपका। क्लियर, इतनी बात समझ में आ गई। अब एक बात बेटा यहाँ से नोट कर लीजिएगा आप लोग, क्या इसके विस्फोटक गुणों, मतलब कि पहली बार इसको अठारह में बेटा जर्मन, जर्मन केमिस्ट ने जूलियस विलब्रॉन्ड, जूलियस विलॉर्ड ने, विलब्रॉन्ड ने, जूलियस विलब्रॉन्ड ने इसकी खोज किया था बेटा। किस सन में किया था? अठारह में। लिखते रहिए बेटा सब लोग जितने भी हमारे प्यारे स्टूडेंट हैं। मतलब टीएनटी को पहली बार अठारह में German chemist German chemist Julius Wilbrand Julius Wilbrand Julius Wilbrand ने खोज की थी या बनाया था। किस सन में बेटा? अठारह में बेटा। किस साइंटिस्ट ने बेटा? जूलियस, है ना बेटा, जूलियस विल ब्रॉन्ड ने, है ना बेटा, अठारह में सबसे पहले टीएनटी को किसने बनाया बेटा? जूलियस विलब्रॉन्ड ने। किस सन में बेटा? अठारह में। क्लियर। लेकिन इसमें इसके विस्फोटक गुणों की खोज किसी और साइंटिस्ट ने किया था। किसने किया था? लिखिए बेटा, इसके टीएनटी के विस्फोटक गुण की खोज सबसे पहले सबसे पहले अठारह सौ इक्यानवे में अठारह सौ इक्यानवे में German chemist Karl Karl Hausermann ने की थी। क्लियर, हॉसरमैन ने की थी। समझ में आ गया बेटा? लिख दिया जाए किस सन में बेटा? अठारह सौ इक्यानवे में, है ना बेटा। माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके पढ़िए, एक एक पॉइंट को पढ़िए बेटा, एक एक पॉइंट को, है ना बेटा, नोट कर लीजिएगा बेटा। साइंटिस्ट कौन थे बेटा? ये जर्मन के, है ना, जर्मन केमिस्ट थे बेटा। क्लियर। ये भी बेटा क्या थे हमारे? जर्मन केमिस्ट। एक एक पॉइंट को विधिवत पढ़िए मेरे लाल। जर्मन केमिस्ट, क्लियर बेटा। जर्मन केमिस्ट कौन बेटा? जर्मन केमिस्ट कौन थे बेटा? ये जूलियस विलब्रॉन्ड ने अठारह में किसकी खोज किया? टीएनटी की। लेकिन टीएनटी एक विस्फोटक गुण में होता है इसमें, मतलब टीएनटी में एक विस्फोटक गुण होता है। ये किसने बताया था? कार्ल हॉसरमैन ने बताया था। किस सन में? अठारह सौ इक्यानवे में। ये जर्मन के केमिस्ट थे। क्लियर बेटा? कहाँ के साइंटिस्ट बेटा थे? German chemist. ओके, कोई दिक्कत बेटा? नोट कर लिया। एक चीज और ध्यान दीजिएगा, एप्रन से दिख, दिखता कैसा बेटा है ये? ये हल्का पीला सॉलिड होता है, हल्का पीला सॉलिड होता है। एक एक पॉइंट को लिखते रहिए बेटा। इंटरमीडिएट वाले जितने भी विद्यार्थी हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है बेटा। दिखावट इसका मतलब कैसा होता है? हल्का पीला सॉलिड, हल्का पीला, हल्का पीला ठोस होता है बेटा। क्लियर, क्लियर बेटा। और इसका मल्टिंग पॉइंट है और क्या होता है बेटा, बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है ये भी जान लीजिए। Melting point and boiling point, एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, टीएनटी का जो melting point and boiling point होता है 80.35 बेटा एंड 240.0 बेटा डिग्री सेल्सियस में होता है बेटा। किसमें होता है बेटा? बोलिए बेटा, बोलिए मेरे लाल। हाँ बेटा क्या बताया? हम्म, 80 पॉइंट, बहुत सही बताया बेटा। मतलब इसका melting point and boiling point भी लिख लेते हैं बेटा। क्या हो जाएगा बेटा? Melting point, melting Melting point of TNT कितना होता है बेटा बोलिए, 80 पॉइंट कितना होता है बेटा बोलिए, कितना हो जाएगा, 35 degree Celsius. And boiling point है ना बेटा, बॉइलिंग पॉइंट कितना हो जाएगा बेटा बोलिए, कितना बताया गया था बेटा, बॉइलिंग पॉइंट इसका क्या हो जाएगा बोलिए, टू कितना हो जाएगा लाल, कितना लिखा बेटा आपने, सही लिखा, जीनियस हो लाल। ये तो HN unique the vision chemistry वाले स्टूडेंट की खासियत है, है ना बेटा। 240.0 डिग्री सेल्सियस बेटा, किसका, टीएनटी का। क्या बॉइलिंग पॉइंट, मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है बेटा, 80.35 डिग्री सेल्सियस। क्लियर। ये सारी बातें बेटा नॉर्मल सी बातें थी, हम लोगों ने यहाँ पर कंटिन्यू बेटा पढ़ लिया। इस चीज़ को माइंड में कॉन्सेंट्रेट करके बेटा आप लोग एक एक पॉइंट को समझिएगा। फिर भी बेटा किसी प्रकार का यदि कोई भी क्वेश्चन आपके दिलो दिमाग में आ रहा है बेटा, तो आप बेशक बेहिचक बेधड़क होकर बता, हाँ सही बता रहे बेटा, सही बता रहे हो मेरे लाल, लेकिन माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके बेटा एक एक पॉइंट को समझिए। कहीं भी किसी भी प्रकार का यदि कोई भी क्वेश्चन आपके माइंड में आ रहा है बेटा, तो बेशक बेहिचक बेधड़क होकर आप क्वेश्चन पुटअप कर सकते हैं बेटा। लेकिन ध्यान दीजिएगा, किसी भी प्रकार का क्वेश्चन, किसी भी प्रकार का क्वेश्चन आपके दिमाग में यदि आ रहा है, मैं फिर बोल रहा हूँ, तो आप बेशक बेहिचक बेधड़क होकर आप बेटा क्वेश्चन बताएंगे बेटा। क्लियर। इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा, एक एक पॉइंट को समझिएगा मेरे लाल। क्लियर। क्योंकि HN unique the vision chemistry वाले का कॉन्सेप्ट है, रटना नहीं है बेटा, क्या है, समझना है। ये सारी बातें बात समझ में आ गई बेटा, समझ में आ गई बेटा। किसी बच्चे ने क्वेश्चन पुटअप किया कि सर इसका ये दिखने में कैसा होता है, लिख लो मेरे लाल, कैसा होता है, ये भी क्यों छूटे मेरे लाल, क्यों एप्रेंस कैसा होता है बेटा ये मेरे लाल, छूटने न पाए कुछ, है ना, मन लगा के पढ़ो बेटा। क्यों भैया, ये लो सॉलिड। क्लियर बेटा। मतलब इसका जो दिखावट के ये, ये किस रंग, मतलब कैसा दिखता है बेटा, ये हल्का पीला ठोस दिखता है बेटा। को क्या बेटा, टीएनटी। फिर से एक बार बेटा इस वीडियो के लास्ट में, मतलब वीडियो के लास्ट में ना मैं कहने मतलब कि इस टॉपिक के में अपना अब तक हमने जितना भी पढ़ा एक बार फिर से बेटा देख लीजिए। क्या रेफरेंस कितना होता है बेटा, ये क्या होता है, पेल येलो सॉलिड होता है बेटा। जर्मन केमिस्ट ने अठारह सौ तिरसठ में बेटा जूनियर जूलियस विलब्रॉन ने इसकी खोज किया। फिर इसमें विस्फोटक गुण पाया जाता है, किसने बताया बेटा, जर्मन केमिस्ट में अठारह सौ इक्यानवे कॉल, कॉल हैसनमैन ने बताया। क्लियर। टीएनटी का मतलब कि ये टीएनटी का आईपैक नाम क्या होता है बेटा, two comma two comma four comma six hyphen tri nitro toluene, या, या बोल सकते बेटा two comma four hyphen six hyphen tri nitro methyl benzene बेटा, है ना, पसंदीदा नाम बेटा। और ये ट्राई नाइट्रो टॉलुइन बोलते हैं, ट्राई नाइट्रो टॉलुइन भी बोलेंगे किसको बेटा, टीएनटी को। क्लियर। और फॉर्मूला इसका क्या होता है, सारी चीज़ बेटा आपको विधिवत बता दी गई। क्लियर। किसी को कोई दिक्कत बेटा, किसी को कोई दिक्कत? सोन में आ गया मेरे लाल, सोन में आ गया बेटा। माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके बेटा, माइंड को कॉन्सेंट्रेट कर लीजिए बेटा। जितने भी हमारे प्यारे से स्टूडेंट्स हैं, एक एक पॉइंट को विधिवत समझिए बेटा। किसी भी प्रकार का क्वेश्चन से बेटा आए तो आप बेशक बेहिचक बेधड़क होकर बेटा क्वेश्चन पुटअप कीजिए बेटा। क्या बताया बेटा? हाँ सही बता रहे मेरे लाल, सही बताया मेरे लाल ने। एक चीज़ ध्यान दीजिए बेटा, आई टी एन टी का हम लोगों ने यहाँ पर थोड़ा सा इंट्रोडक्शन पढ़ लिया बेटा, मतलब टी एन टी का यहाँ पर हम लोगों ने क्या पढ़ा बेटा, इंट्रोडक्शन पढ़ लिया बेटा। अब हम लोग चलते हैं और एक चीज़ ध्यान दीजिए, इसमें जर्मन केमिस्ट, जर्मन केमिस्ट जो है इन्होंने काफ़ी योगदान टीएनटी के बारे में किया है। और एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, जर्मन सशस्त्र बलों ने इसे 1902 में तोपों के गोले भरने के लिए उपयोग किया था। टीएनटी का तोपों के जो गोले हैं है ना, उसको भरने के लिए इसका यूज किया था। ध्यान दीजिएगा इस पॉइंट को, वेरी वेरी बढ़िया पॉइंट बेटा, बढ़िया पॉइंट बताया गया बेटा। क्लियर, 1902 में बेटा, 1902 में, क्लियर बेटा, जो जर्मन के सशस्त्र बलों को मतलब कि उसमें जो तोपें होती हैं उसमें उनके बलों को क्या है बेटा भरने के लिए उसमें यूज किया गया था बेटा टीएनटी। क्लियर, ये सारी बात समझ में आ गई बेटा? किसी कोई दिक्कत समझ में आया कि नहीं है बेटा? ये समझ में आया बेटा? चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास बेटा शेयर कीजिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्लासेज चल रही हैं। जितने भी हमारे जितने भी हमारे प्यारे से स्टूडेंट हैं, ध्यान रखिए बेटा, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें चल रही हैं बेटा। एक एक पॉइंट को, एक एक पॉइंट को पढ़िए बेटा, विधिवत पढ़िए बेटा। हाँ सही बता रहे बेटा, बहुत सही बताया बेटा मेरे लाल ने। क्लियर बेटा? चलिए बेटा हम लोग इसके टीएनटी मतलब कि कैसे बनाएंगे बेटा, इसकी रिएक्शन हम लोग पढ़ लेते हैं बेटा। क्लियर, इंट्रोडक्शन बेटा हो गया बेटा, टीएनटी का इंट्रोडक्शन बेटा बता दिया गया। अब हम लोग टीएनटी कैसे बनाएंगे बेटा, टीएनटी कैसे बनाई जाती है, मतलब टीएनटी को हम कैसे प्राप्त कर सकते हैं बेटा, टीएनटी की किसके मतलब कि टीएनटी बनाने के लिए बेटा किसकी किसके साथ रिएक्शन कराएं, है ना, ये सारी चीज़ें बेटा अब हम लोग यहाँ पर इस रिएक्शन पढ़ेंगे। टीएनटी का इंट्रोडक्शन बेटा बता दिया गया, नोट्स बेटा बनाते रहिए आप लोग, यही नोट्स आप एग्जामिनेशन बोर्ड पेपर में टीएनटी आता, पहले आप इंट्रोडक्शन लिखिएगा जो भी अब तक बताया गया, फिर उसके बाद टीएनटी की रिएक्शन लिखाइए। चलिए बेटा हम लोग टीएनटी की तरफ बढ़ते हैं बेटा। टीएनटी का क्या होता है बेटा, टीएनटी जो है बनाने के लिए सबसे पहले करते हैं बेटा, ध्यान दीजिएगा, टालविन से हम लोग टीएनटी बनाएंगे। किससे बनाएंगे बेटा? टालविन से। तो यहाँ लिख लीजिए बेटा, क्या लिखेंगे मेरे लाल, पेपर कलम लेके बैठिए बेटा, पेपर कलम लेके बैठिए बेटा। देखिए भैया, देखिए आप लोग क्या ऊपर की तरफ दिख रहा है बेटा, दिख रहा हो तो ध्यान दीजिएगा बेटा इस चीज़ पे, है ना। टालविन से बेटा हम लोग क्या बनाएंगे बेटा, टीएनटी बनाएंगे। क्या क्या बनाएंगे बेटा, टीएनटी, ट्राई नाइट्रो टालविन। टालविन से बेटा हम लोग टीएनटी बनाना सीखेंगे। कैसे बेटा, चलिए बेटा हम लोग ध्यान देते हैं। एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, पहले माइंड में आपकी इमेज बना देता हूँ कि टालविन से टीएनटी कैसे बनाएंगे। ध्यान दीजिए बेटा, टालविन, टालविन की रिएक्शन हम लोग किससे कराएंगे बेटा, हम लोग सांद्र नाइट्रिक एसिड और सांद्र सल्फ्रिक एसिड से हम लोग इसकी रिएक्शन कराएंगे। और जैसे रिएक्शन कराएंगे बेटा, है ना, रिएक्शन होने के बाद इसमें से क्या होता है, डिहाइड्रेशन में इसमें एच टू ओ के थ्री मॉलिक्यूल निकल जाएंगे बेटा, है ना, थ्री मॉलिक्यूल इसमें से बेटा ब्रेक हो जाएगा, बाकी जो शेष बचेगा वो वही मेरा क्या होगा बेटा, वही हमारा टी एन टी कहलाएगा। क्लियर बेटा, वीडियो से जुड़े रहिए बेटा, कंटिन्यू बेटा, एक एक पॉइंट को बेटा मेरे लाल नोट करते रहिएगा। मतलब टालविन से टीएनटी बनाने के लिए हम सबसे पहले करते क्या है बेटा, सांद्र सल्फ्रिक एसिड। सांद्र सल्फ्रिक एसिड किसका बेटा, क्या बेटा, सांद्र सल्फ्रिक एसिड कॉन्सेंट्रेट फॉर्म में हम क्या लेंगे बेटा, हम क्या लेंगे बेटा कॉन्सेंट्रेट फॉर्म में हम लोग सांद्र, सांद्र क्या लेंगे बेटा, बोलिए बेटा, सांद्र क्या लेंगे, हाँ क्या बच्चा, क्या मेरे लाल, हाँ सही बता रहे हो लाल, सल्फ्रिक एसिड लेंगे। और क्या लेंगे बेटा, नाइट्रिक एसिड लेंगे। क्लियर बेटा, क्या लेंगे बेटा, और नाइट्रिक एसिड। एक चीज़ आप लोगों को मालूम होना चाहिए, सल्फ्रिक एसिड जो होता है ये आपका एक उत्प्रेरक या ऑक्सीकारक का वर्क बढ़िया करता है बेटा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। क्लियर बेटा, तो हम लोग टालविन से टीएनटी कैसे बनाएंगे, शॉर्ट फॉर्म बेटा समझ लीजिए। यहाँ पे टालविन से टीएनटी बनाने के लिए हम करते क्या है बेटा, टालविन में सांद्र क्या लेते हैं बेटा, H two S O four condition form में बेटा, और क्या हो जाएगा बेटा, यहाँ पर एच एन ओ थ्री हो जाएगा बेटा। क्या हो जाएगा बेटा, डिहाइड्रेशन, कितने मॉलिक्यूल निकलेंगे बेटा, थ्री मॉलिक्यूल। क्या बनेगा बेटा, जो शेष बचेगा वही बनेगा बेटा, क्या टीएनटी हो जाएगा। क्लियर बेटा, कैसे होगा बेटा ये, लेकिन ये कैसे होगा मेरे लाल, ये चीज़ कैसे होगी बेटा, है ना। चलिए बेटा रिएक्शन की तरफ बढ़ते हैं। एक एक पॉइंट को बेटा आप लोग माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके बैठिए बेटा, कॉन्सेंट्रेट करके बेटा माइंड को बैठिए, और एक एक पॉइंट को बेटा नोट कीजिए आप लोग, एक एक पॉइंट को बेटा समझिए, स्टेप बाय स्टेप समझिए हर एक चीज़ को बेटा। चलिए बेटा ध्यान देते हैं रिएक्शन की तरफ। और रिएक्शन की तरफ में ध्यान दीजिएगा, हम लोग यहाँ पर टालविन से स्टार्ट करेंगे। किससे स्टार्ट करें बेटा, टालविन से। चलिए बेटा, है ना, आप लोगों को इंट्रोडक्शन बता दिया गया। अब माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके आप सिर्फ स्टेप बाय स्टेप ध्यान देते हैं बेटा। क्लियर, किसके साथ रिएक्शन कराएंगे बेटा, क्या चाहिए बेटा, क्या बताया बेटा, हाँ सही बता रहे बेटा, ऑक्सीकारक वर्क, ठीक बेटा, थ्री एच एन ओ थ्री है ना बेटा। देखिए बेटा रिएक्शन में कोई दम नहीं बेटा, H two S O four है ना, किस फॉर्म में होगा बेटा, सांद्र फॉर्म में होगा बेटा, है ना बेटा, इस चीज को समझिएगा। क्या बनेगा बेटा, इसमें से एक एक पॉइंट को बेटा समझिएगा आप लोग, ये तो ऑलरेडी रहेगा है ना बेटा, सी एस थ्री टालविन हो गया। अब एन ओ टू की पोजीशन क्या होगी बेटा, अल्टरनेट फॉर्म में होगी। किस फॉर्म में होगी बेटा, अल्टरनेट फॉर्म में। हम एन ओ टू न लिखते हुए ओ टू एन लिखेंगे सही वैलेंसी के लिए। क्या बचेगा बेटा, क्वेश्चन ऐसे आ सकता है, पूछ लिया है ना, और इसी क्वेश्चन का आंसर लिख देंगे प्लस में Three H two O. Clear बेटा? कैसे, ध्यान दीजिए बेटा, कैसे हो जाएगा बेटा। देखिए एन ओ टू कितनी बार बेटा यहाँ पर, इसमें से कितने एन ओ टू ब्रेक होंगे बेटा, three N O two group break होंगे, और जब थ्री एन ओ टू बेटा ग्रुप में ब्रेक होंगे तो अल्टरनेट फॉर्म में टालुइन के साथ यहाँ जुड़ जाएंगे। यही क्या है बेटा, टालुइन, टी एन टी हो गया है ना। यही क्या है बेटा, टी एन टी। क्या हो जाएगा, two comma four comma six hyphen tri nitro toluene. तो यहाँ, और ये क्या है बेटा, टालुइन। क्लियर? टालुइन के सांद्र नाइट्रिक एसिड के साथ बेटा है ना, एच टू फोर के प्रेजेंटेशन में बेटा रिएक्शन कराई गई, क्या बन गया बेटा, टी एन टी। सेकेंड ईयर वाले मेरे लाल नोट कर लीजिएगा बेटा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है बेटा। रिएक्शन में कोई दम नहीं बेटा, करना कुछ नहीं बेटा, आप टालुइन जैसा स्ट्रक्चर बनाइए, फिर इसमें से, इसमें से एन ओ टू जो समूह आपका ग्रुप ब्रेक होगा बेटा, वो अल्टरनेट फॉर्म में टालुइन में जोड़ दीजिए, टी एन टी बन के तैयार हो जाएगा। क्लियर बेटा? हाँ बेटा नोट कर लीजिए आप लोग, माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके बेटा आप लोग पढ़िए, एक एक पॉइंट को बेटा पढ़िए आप लोग। ओके बेटा, एक एक पॉइंट को पढ़िए बेटा, सही बात बेटा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है बेटा, पढ़ते रहिए बेटा माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके बेटा। क्लियर? एक चीज़ ध्यान दीजिए बेटा, हाँ ध्यान दीजिएगा मेरे लाल, ये हमने आज की डेट में बेटा क्या है, इस लेक्चर में हमने क्या पढ़ा बेटा, टालुइन मीन्स टालुइन से हम लोगों ने क्या पढ़ा बेटा, टी एन टी। क्लियर बेटा? अब जो नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे, हम लोग डी डी टी बनाना सीखेंगे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, वीडियो से जुड़े रहिएगा बेटा। D D T dichloro diphenyl trichloro ethane बेटा, very very important exam second year वाले स्टूडेंट्स, आंखें बंद करके बिल्कुल बिल्कुल उसको दिमाग पर सेट कर लें बेटा। डी डी टी जितने भी रिएक्शन इसमें प्रेजेंट टाइम में पढ़ाई जा रही है सेकंड ईयर वालों के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, UP board Hindi medium English medium के लिए, है ना। माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके बेटा पढ़िए, एक एक पॉइंट को पढ़िए, स्टेप बाय स्टेप पढ़िए बेटा, है ना। D D T dichloro diphenyl trichloro ethane, ये अगला टॉपिक चलने वाला है बेटा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। जिस प्रकार से टी एन टी के बारे में विधिवत इंट्रोडक्शन बताया गया, उसी प्रकार डी उसी की उसी प्रकार बेटा डी डी टी के बारे में बताया जाएगा कि डी डी टी की खोज किसने किया, कैसे किया, किस सन में किया, इसका यूज क्या है, सबसे पहले इसको, इसको ऑर्गेनो कंपाउंड्स क्यों कहा जाता है, है ना, या कार्ब, है ना, सारी चीज़ें आप लोग पढ़ेंगे बेटा क्या नेक्स्ट लेक्चर में। इसलिए बेटा माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके बेटा पढ़िएगा। और किसी भी प्रकार का, किसी भी प्रकार का क्वेश्चन आपके माइंड में आ रहा हो बेटा तो बेशक बेहिचक बेधड़क होकर बेटा क्वेश्चन आप लोग पुटअप कर सकते हैं। और एक चीज़ ध्यान दीजिए बेटा, टी एन टी से रिलेटेड जितना भी हम लोगों ने पढ़ा है यहाँ पर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़बरदस्त इंपॉर्टेंट टॉपिक चला बेटा। तो टी एन टी आप लोग बेटा कंप्लीट कर लीजिए। इससे पहले बेटा देखिए, हम चाहते बेटा तो सिर्फ ये रिएक्शन डायरेक्टली टालुइन और ये है ना नाइट्रिक एसिड सल्फिक एसिड के साथ रिएक्शन कर, ये ऑक्सीकारक बेटा कैटलिस्ट फॉर्म में वर्क करेगा बेटा, ठीक है ना। अभी मैं आपको स्टार्टिंग में चाहता बेटा वीडियो में आते ही आते मैं आपको ये टालिन और इसके साथ रिएक्शन करवा के सिर्फ दो मिनट में रिएक्शन करवा, रिएक्शन बता के चले जाते, लेकिन नहीं बेटा, उस रिएक्शन के बारे में कुछ और एक्स्ट्रा नॉलेज मिले, एक्स्ट्रा हम लोग पढ़ें। यही तो HN unique the vision chemistry वाले का कॉन्सेप्ट है कि किसी भी टॉपिक को पढ़ेंगे यूट्यूब पर सबसे डिफरेंट पढ़ेंगे, है ना। आप लोग बेटा सपोर्ट कीजिए, इस एजुकेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाइए, और जितने भी हमारे प्रिय या कुछ ऐसे हमारे स्टूडेंट्स हैं या कुछ ऐसे हमारे मित्रगण हैं जो ऑफलाइन क्लासेज लेने में सक्षम नहीं हैं, वो ऑनलाइन क्लासेज लें, तो आप लोग बेटा सपोर्ट कीजिए, उनके तक इस वीडियो को पहुंचाइए, उनसे सब्सक्राइब लाइक शेयर करने को बोलिए, जिससे फ्री इस फ्री एजुकेशन का फ़ायदा ज़्यादा से ज़्यादा लोग उठा सके बेटा, है ना। क्योंकि बेटा मैं चाहता तो सिर्फ दो मिनट में रिएक्शन करके चला जाता, लेकिन नहीं बेटा, हम इसके बारे में जब तक विधिवत ना जान ले बेटा टीएनटी क्या है बेटा, टीएनटी क्या है बेटा, टीएनटी क्या है बेटा, तब तक कहाँ पढ़ने का मजा आएगा बेटा, क्यों। और HN unique the vision chemistry वाला का सिर्फ एक कॉन्सेप्ट है, रटना नहीं समझना है, और सबसे अलग यूट्यूब पर आप लोगों को नॉलेज देना है। ओके, इसी के साथ बेटा बेस्ट ऑफ लक, आप लोग स्टडी कीजिए। Okay, bye.